ये बड़ी और एहम जुआनकारी आपको बता रहे हैं महरास्ट में आज 11 लोग सभा सीटों पर मत 9 बज़े तक का आख्रा सामने आ चुका है आप सीधी तस्वीरे वहाँ से देख रहे हैं कि आज सुभा 9 मावल में सुभा 9 बज़े तक 5 दशवलव 3-8 प्रतिशत मतदान होत नौ बज़े तक का आख्रा सामने आ गया है जहां महराश्ट में 6 दशवलव 4-5 प्रतिशत मतदान अब तक होता हुआ नजर आया है वही पूरे में सुभा 9 बज़े तक 6 दशवलव 6-1 प्रतिशत मतदान होता हुआ है ये बड़ी खबर सामने आ रहे हैं जलगाव में सुभा 9 बज़े तक 6 दशवलव 1-4 प्रतिशत मतदान हुआ है ये महराश्ट उसे सीधी तक 6 दशवलव 8-3 प्रतिशत मतदान अब तक हो चुका है नंदूर बार में सुभा 9 बज़े तक 8 दशवलव 4-3 प्रतिशत वोटिंग होते हुई नजर आया साती आप जलगाव में सुभा 9 बज़े तक 5 दशवलव 1-3 प्रतिशत मतदान हुचुका है ये महराश्ट उसे सीधी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं मतदान केंद्रों की जौहां लगातार मतदाता अपने मतदा अफ्रयोग करते हुए नजर आ रहे हैं और मुगा 9 बज़े तक का याक्रा सामने आया है महराश्ट में 6 दशवलव 4-5 प्रतिशत वोटिंग हो चुकी है इस खबर पर तमाम जौनकारी के साथ महराश्ट उसे समवादाता मंगला गागी जुमार साच चुकी मंगला महराश्ट में जिस तरीके काम तर देखने को मिलेगा अकंशा मैं आपको बता दू के महराश्ट में इसमें मतदान जोरों सोरों से चल रहा है सबसे जागा मतदान अभी तक 9 बज़े तक नंदुर बार जिले में हुआ है मैं आपको बता दू के वहां से बीज़े भी की हीना गाविच तिस्तरी बार चुनाव लड़ रही है जो महराश्टा के मंत्री अधी वर्षी मंत्री वीज़े कुमार गाविच की बेकी है और तिस्तरी बार चुनाव लड़ रही है वहां अभी तक 1.43% मत्री परसेंट मत्री वो चुका है उसके खिलाब गोवाल पाड़ वी जो कॉंग्रेस के उमिद्वार है वो चुनाव लड़ रहे है सबसे कम मतदार अभी तक शुरूर लोक्तोबाश इसमें हुआ है वहाद में अमल को ने चुनाव लड़ रहे हैं उनके खिलाब है शुचेना के सिंदे गुद के शिवाजी राव अड़ल राव पाड़िल चुनाव मैदान में है और सुना में 6.61% मतदार हुआ है वहादी सुरक्षा से पुक्सा इंतजाम किये गए है बाजोपा का जो परमपरा का तो ओटदार है मतदार है वह सबसे पहने सुनाव के लिए मतदान करने के लिए घर से बहाद निकल चुका है वहादी भारी साधात में मतदार हुआ की राग लगी है मतदान करने के लिए वहादे पुने में बीजेपी के उनुरलीगर मोहर और उनके खिला कांग्रेस के रभींद्र भुंगे के जो तीटी लेमेले है वो चुनाव लड़ रहे है यह परंपरागत सीट बीजेपी की है उसके पहले गिरिश बापत यहां से चुनाव लड़ते थे गिरिश बापत की देहान होने के बाद चुनाव यहां पर नहीं हुए है जो फाइनल चुनाव अभी हो रहा है वहाँ पर लेकिन यहां बारी पेमाने पर मुझाव है के अंदरों पर जहां पर जारा सीटों पर मतदान हो रहा है वहां पर फुक्ता इंतजाम किये गए है पुलीस है महाराश्चे की पुलीस है जो एकार्टी है त्यार्टी है जो रिजर्व पुलीस बाले उनको भी चुनाव के मैदान में लाया गया है जहां पर होगती है बी कि दिखाई दे रहे हैं लेकिन बीज में इस बार कुछ चित्र अलग दिख रहा है कुछ सिन्यारों अलग है पिछले वक पिछले 2019 में जो चुनाव हुए थे उसमें धरंजे मुंडे के खिलाफ पंकजा मुंडे लड़ रही थी दोनों के भाई भैन में बेर थे लेकिन और अ उननीस में पंकजा मुंडे की सिस्टर जो चुनाव लड़ चुकिती इसकार पंकजा मुंडे की नाराज़गी दूर करने के लिए विजे पी ने पंकजा मुंडे को टिकित दी है और उसके साथ अभी भाई भैनों का मिला पहाँ पर अपने को दिखाई दे रहे हैं जो धन राज्ट्र का 9 बज़े तक का आकड़ा सामने आ चुका है आप सीधी तस्वीरे वहाँ से देख रहे हैं कि आज जो सुभा 9 बज़े तक मतदाताओं में कित्ता उससाह देखने को मिला और कहीं न कहीं लगतार जो मतदान प्रतीशत का आकड़ा है वो भी बढ़ता हुआ न प्रता हुआ question